कि बहुत-बहुत सागत है आप सभी का अपने पर हैकर में अधर दिखने वाले हैं जो भी जातर बीसी सेकंडियर में है तो सेकंड सेमस्टर में हैं तो स्था अल्ग होगा मैंने चोशन डाल रखें आपका भाई बहन कोई तो आपको क्या करना हुआ सबसे पहले आप किसी भी उनिवस्टी से एनिवे तो आपको जो बतार हो भाई पढ़ लो वागी कुछ मत पढ़ो अब देखो यहां बोला गया है बीसी थार्ड एर स्वारी सेकेंड डियर बॉटनी का थर्ड विपर ठीक है अब आपको क्या करना ह होगा कि 2022 के अधि आप टॉपर बनने वाले हो 85% प्लस की बात करने वाले हो तो यहीं पढ़ो 15 से 17 कोशन लगभग में और 10 कोशन एक्जाम से दो दिन पहले दूंगा जो आपके पेपर में छपते होंगे जो आपके पेपर में गया होगा चपते होंगे तो आपको क्या करन आपको मिले वह दबादो अब तो यहार एक काम करेंगे लास्ट में वीडियो को शेर कर दे रहा है मैं कुछ नहीं कह रहा है कि आपको अभी बद शेर कर दो लास्ट में जाकर वीडियो जो खतम हो जाए तो एक अपने वाटसब गुरुप जो भी है यह फेस्बुक आप च कि देखो कि इस कोशन को देखिए है कि 2022 में आने वाले कोशन पहला कोशन मिटे के लगाएंगे अपने बुक नोट्स अपर लगा सकते हैं यह फिर हमारी वेब साइट है पेपर है कर डॉट इसका लिंग में डिस्क्रप्शन बॉक्स में है उस पर जाकर आप पीडियेप को डालोड कर सकते हैं जो नोट्स हमने बना रखा है उसे नोट म fancy करिया बिर तरीके से होता है वह अप देखेंगे उर्म मस बोलते हैं इन दोनों तत्वों को हमारी पाधुमें पाय जाते हैं कुछ पाधूमें बहुत ज्यादा पाए रखे हैं euber मैं समर्द की वात चारही इन दोनों पर देना ठीक है यह भी आपके लिए काफी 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 मुश्ट इंपोर्टेंट है जब मुश्ट की बात करता हूं तो आपको मुश्ट की तरह पढ़ना है यह आपका देखिए सक्रिय अपको सब्सक्राइब इसको पढ़ेंगे ठीक है और यह जो आप देख रहे हैं विस् इन दोनों को पढ़ लेना बहुत बहुत ज़्यादा इसको छूड़ देना है और यह आपको पढ़ना होगा एटीप का निर्माण कैसे होता है एटीप का निर्माण कैसे होता है कि पॉदों के अंदर एटीबी का नर्माण कैसे होता है यह आप कुछ प्लांट देख रहे हैं जिसका नाम है सी थ्री प्लांट हो सी फूर प्लांट एम सी थ्री चक्र जिसे हम क्यल्विन चक्र बोलते हैं इंपोर्टेंट लगा लो बीटा तो पर्शेंट पेपर में चपेगा जब चपेगा ना तो आपके सामने आते ही आपकी दिल से ना जो खुशी उत्पन होगी उसकी कलपना आप खुद नहीं कर सकते हैं समद्रेना और यह देखिए यह है स्वासन दू प्रकार का होता है एक ह दोनों प्रकार के सौशनों को बढ़ेंगे उसके बाद में है पादब ब्रद्धी हार्मोंस क्या होते हैं जिसे हम पादब गती कहते हैं ग्रोथ हार्मोंस दो देखिए तीन यह हमेंने इंपोटेंट चुब रोट हार्मोंस से वो तीन दे रहे हैं इथाईलीन होता है और तीन होता है न तीन हार्मोंस अच्छी तरीकी से पढ़हना ये किस तरीक advert करते हैं यह घ्रोथ हार्मोंस औप प्लांट में सकतर है कारԵो हई कह सकते हैं कारवोहाइड कारवोहाइडरेट क्या होते हैं कार सब्सक्र पढ़ेंगे तो सब्सक्राइड क्क मेरने यह प्रोटीन की सरचना को पढ़ेंगा 임포 यह व्लयतम है कोई दिक्कत नहीं बाकी कुछ नहीं देखिए इसी कोड क्या होता है लिपिड के महत और बसाओं के बारे में आप याद करेंगे देखिए एंजाइम का क्लास्टिफिकेशन जब करेंगे तो एंजाइम कितने प्रिकार की होते हैं अब मैंने कहा आपको देखिए एंजाइम का प्रिकार हो गया यह सारी इंजाइम हो यह काफी इंपोटेंट है डियन आ रहें ने में अंतर बढ़के जाएंगे इस खतम होने वाला है आपको देख सकते हैं परास्रण क्या होता है पराश्रण दाव क्या होता है ठीक है निकलोटाइट में आपसे अंतर पूछ लेता है उसको पढ़के जाएंगे आप अपढंके घये हो ना पढ़े हुए हो तो आप उसके बना बना के लिखते है खिली है है इस्केล क्छक्रम मॉस्ट इंपर्टेंट है अन्ता सोश्ण के बारे में पढएंगे थे मुद्च की परिकल अपेन इसमेंड मूंजिकी परिकला क्ला इसमेंड मुट्टेंट इमर्बोर एक्ट क्वैंग चक्र है फोटो कि रेस्पीरिशन क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे अगए कि 뭐야 क्या होता है अप इसको पढ़ेंगे जैब कर नाह gelmişनट चक्र होऄद और देखो प्रूंजायम देख़ों प्रूंजायम के पिरकार हूटा उसको देखले ना 것은 ठीक है और प्रिदफीर इवस्ट इंपूरण डिये लिए और रने की सरचना देखों यहाँ देरकाई जैड्ड डियेनalten की सरचना ठिक है जैड्ड कि यहने की सहरचना आप इसको पढवनेंगे और यह है जी प्रुस्थी कह सकते है ठीक प्रुसप्ति जी से हम डर्मंसी बोल सकते हैं ठीक है सितने हिंदी कार उनके बहुत ज्यादा इंपो ड्रामची बहुत ज़्सता है आप से और एक पूचता है दिप्ति-कालिता के बारे में पढ़ लेना है उसके बाद में नीचे हम लोग जाएंगे और नीचे लास्ट में हम देखने को मिलते हैं जैसे के बारे में आप कुछ मत देखना यहीं पढ़ना है और बाकी कुछ ने देखना एक्जाम से दो दिन पहले मैं आपको दस कोशन देने वाला हूं जो आपके पेपर में चापेंगे बही रट लेना अच्छी तरीके से और बाकी हम मिलेंगे नेक्स पर तक के बाकी बाकी कुछाम जापेंगे बाकी कुछ साओना।